हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास एट्थ में एक्सरसाइज 9.2 का क्वेश्चन नंबर फोर mensuration chapter में। तो क्वेश्चन हमें कह रहा है, Rukhsar painted the outside of the cabinet of measure one metre into two point two metre into one point five metre. How much surface area did she cover if she painted all except the bottom of the cabinet? Basically question हमसे कह रहा है कि एक रुखसर नाम की लड़की है जिसको कि एक कैबिनेट को पेंट करना है, तो उसने यहाँ पर सारे साइड्स को पेंट कर दिया है। तो उसने ये वाला साइड भी पेंट कर दिया है, उसने ये साइड भी पेंट कर दिया है, उसने ये साइड भी पेंट कर दिया है और इसके इधर वाला साइड जो रहेगा वो भी कर दिया है और उधर पीछे वाला साइड को भी पेंट कर दिया है। तो इसने सारे साइड्स को पेंट कर दिया है, बस इसने बॉटम साइड को पेंट नहीं किया है। तो अब हम लोग को निकालना है कि कितने सरफेस एरिया को उसने कवर, उसने पेंट कर दिया है। तो यहाँ पर बात समझनी होगी कि देखो हम लोग टोटल सरफेस एरिया यहाँ पर नहीं निकालेंगे क्योंकि हम लोग बॉटम वाले एरिया को नहीं कंसिडर कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग को पता है क्वेश्चन में दिया है कि बॉटम वाले एरिया को पेंट नहीं किया जा रहा है। तो अब हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि इस, इस वाली साइड, इस वाली साइड और इधर ये वाली साइड और पीछे वाली साइड का लेटरल सरफेस एरिया निकाल देंगे और उसके बाद जो टॉप वाली जो टॉप का जो साइड है इसका हम लोग एरिया निकाल देंगे। तो ऑब्वियस सी बात है जो टॉप वाली साइड ये एक रेक्टेंगुलर फॉर्म में है तो इसका एरिया हो जाएगा लेंथ इंटू ब्रेड्थ और ये एल एस ए का फार्मूला क्यूबॉइड का होता है two in bracket length plus breadth into height. तो अब इसी कॉन्सेप्ट से हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो let's start the solution of this question. तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर surface area painted equals to lateral surface area of cabinet plus area of top. तो lateral surface area of cabinet का फॉर्मूला होता है two in bracket length plus breadth multiply by height, और एरिया ऑफ टॉप का फॉर्मूला होता है, क्योंकि एरिया ऑफ टॉप एक रेक्टेंगल है तो उसका फॉर्मूला हो जाएगा एरिया का लेंथ इंटू ब्रेड्थ। अब यहाँ पर टू ब्रैकेट में देखो, यहाँ पर हम लोग को फिगर में पता है कि ये लेंथ है, ये ब्रेड्थ है और ये हाइट है। तो लेंथ में हम लोग टू पुट कर देंगे, टू प्लस ब्रेड्थ हो जाएगा हमारा वन और हाइट है हमारा वन पॉइंट फाइव, तो यहाँ पर हम लोग वन पॉइंट फाइव पुट कर देंगे। प्लस लेंथ देखो यहाँ पर ये जो रेक्टेंगल है उसका यही लेंथ तो होगा क्योंकि कैबिनेट तो सेम ही उसका है पैरामीटर का, तो इसका लेंथ और इसका लेंथ सेम होगा और वहीं के इसके टॉप का भी जो ब्रेड्थ होगा वो भी इस कैबिनेट के ब्रेड्थ के इक्वल होगा। तो लेंथ यहाँ पर हम लोग टू ले लेंगे और ब्रेड्थ ले लेंगे वन। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये टू रहेगा, ब्रैकेट में इसको इसको ऐड करेंगे तो हो जाएगा three multiply by one point five plus ये हो जाएगा थ्री, नो नो सॉरी ये हो जाएगा टू इंटू वन टू।
अब यहाँ पर हम लोग इसको ओपन करते हैं तो ये जो ब्रैकेट ओपन होगा तो ये हो जाएगा two multiply by three multiply by one point five plus two, तो ये हो जाएगा six into one point five plus two, जो कि हो जाएगा नाइन प्लस टू, ये हो जाएगा इलेवन। और क्योंकि ये एरिया की बात हो रही है तो metre square. So this is the answer for our today's question. अगर आपको सॉल्यूशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।